धन्यवाद करते हैं जीवित अनुग्रहकारी पिता परमेश्वर प्रभु इस सुंदर सुबह के लिए। प्रभु जी हम आपका धन्यवाद देते हैं प्रभु कि आप परमेश्वर रात भर संभाल कर परमेश्वर ये नई सुबह आपने हमारे जीवन में दी मेरे यीशु, इस बात के लिए हम आपका धन्यवाद करते हैं प्रभु। न जाने कितने लोगों ने आज की सुबह को नहीं देखा प्रभु, पर धन्यवादी हैं कि आपने हमें जीवितों की पृथ्वी पर जीवित हमें रखा प्रभु, हमारे प्राणों की हिफाजत की यीशु, इस बात के लिए धन्यवाद प्रभु जी। आज सुबह में परमेश्वर हम अपने आप को और जितने भी लोग इस प्रार्थना को सुन रहे हैं पिता, उन सबको तेरी पवित्र उपस्थिति में मैं लेकर आती हूँ प्रभु, और उनके लिए विनती प्रार्थना तुझसे करती हूँ प्रभु कि हर एक जन के जीवनों में प्रभु आपके आश्चर्य कर्म हो पिता परमेश्वर। तो आइए हम सब मिलकर परमेश्वर के जीवित वचन से पढ़ें। भजन संहिता इकहत्तर इक्कीस में परमेश्वर का वचन कुछ इस प्रकार से कहता है, तू मेरे सम्मान को बढ़ाएगा और फिर कर मुझे शांति देगा। आमेन। सच में परमेश्वर का वचन हमसे आज सुबह में कह रहा है कि वह हमारे सम्मान को बढ़ाएगा, वो हमें सफल करेगा, वो हमें निराश नहीं होने देगा और वो अपनी शांति हमको हमेशा के लिए देगा, क्योंकि वो शांति का राजकुमार। तो आइए हम प्रार्थना में जाएंगे। जितने लोग हमारे इस हमें फ़ोन कॉल्स करते हैं, मैसेजेस करते हैं यूट्यूब, फेसबुक एंड WhatsApp में, उन सब के लिए हम निरंतर प्रभु से प्रार्थना करते हैं और उनके प्रार्थना निवेदन को खुदावंद यीशु मसीह के सम्मुख रखते हैं। और जितने भी लोग इस प्रार्थना को सुन रहे हैं उनके लिए भी हम प्रार्थना करते हैं। तो आइए हम सब प्रार्थना में जाएंगे। धन्यवाद करते हैं जीवित अनुग्रहकारी पिता परमेश्वर प्रभु इस सुंदर सुबह के लिए यीशु मसीह हम धन्यवादी हैं प्रभु कि आज की सुबह को आपने हमें दिखाया। धन्यवाद करते हैं परमेश्वर, आप अच्छे आप भले हैं प्रभु, विलंब से कोप करने वाले अति करुणामय परमेश्वर हैं पिता। आप राजाओं के राजा और प्रभुओं के प्रभु हैं पिता। आप सर्वशक्तिमान सर्व सर्वशक्तिमान हैं प्रभु यीशु, हम धन्यवाद करते हैं। आप अल्फा ओमेगा एल सद एल एल सद्दाई एडोनाई हैं पिता परमेश्वर, हम आपका धन्यवाद करते हैं प्रभु। आप यहोवा शालोम हैं प्रभु, तारीफ हो प्रभु, तेरी बड़ाई हो प्रभु, तेरी स्तुति हो, तेरी प्रशंसा और सच में तेरे आश्चर्य कर्मों के लिए धन्यवादी हैं प्रभु यीशु। धन्यवाद करते हैं प्रभु पिता, हर एक जन को तेरी आज की सुबह में तेरी उपस्थिति में लेकर आते हैं प्रभु कि आप हर एक जन के संग में आज दिन भर में होइए प्रभु। प्रभु हर एक को प्रभु आप अपने सम्मान से भरे पिता परमेश्वर, हर एक के जीवन में आप सम्मान को लाइए प्रभु। जिनके जीवन में प्रभु प्रभु सम्मान नहीं है पिता परमेश्वर, संसार उन्हें तुच्छ समझता है, समाज उन्हें तुच्छ समझता है, यीशु मसीह आज आपके वचन के अनुसार आप उन्हें सम्मान, आप उनके सम्मान को बढ़ाइए। चाहे वो प्रभु ऑफिस में हो, चाहे वो स्कूल में हो, या फिर वो किसी भी जीवन के किसी भी क्षेत्र में हो पिता परमेश्वर, आप उनके जीवन में प्रभु सम्मान को बढ़ाइए पिता परमेश्वर। होने दीजिए प्रभु हर एक को आप अपनी शांति दें पिता परमेश्वर। पिता आज के दिन में आप प्रभु हर एक को दुर्घटनाओं से, कलेश से, बीमारियों से, बुरी लतों से, एडिक्शन से आप बचाएं परमेश्वर पिता। हर एक को नज़र खतरे मुसीबतों से बचाएं, दुष्ट की गलत युक्तियों से बचाएं, गड़बड़ियों से बचाएं पिता परमेश्वर। प्रभु हर एक के काम को आप सफल करें और उनके जीवन में आप सम्मान को बढ़ाइए प्रभु यीशु। धन्यवाद। कारोबार पर आशीष हो, जीवनों पर आशीष हो, बच्चों पर आशीष हो, बूढ़ों पर आशीष हो पिता यीशु। मैं तुझसे मांगती हूँ हर एक के जीवन के लिए तेरी शांति को तेरे वचन के अनुसार कि तू फिर कर मुझे शांति देगा प्रभु यीशु। हर एक को आप अपनी शांति से भरे परमेश्वर पिता। प्रभु जिनके जीवन में प्रभु अभी कठिन परिस्थितियां चल रही हैं, यदि वो दुख में चल रहे हैं प्रभु पिता, आप परमेश्वर उनके संग में होइए, उनके दुखों को आनंद में बदल दीजिए पिता। आप उनके टूटे हृदयों को प्रभु जी जोड़ दीजिए प्रभु पिता। जिनके रिलेशनशिप में बहुत ज़्यादा गड़बड़ियाँ चल रही हैं, डिवोर्स तक बात पहुंच चुकी है, यीशु मसीह आपसे दुआ है कि जिनको आपने जोड़ा है पिता परमेश्वर उसे कोई भी ना तोड़े पिता परमेश्वर। आप उनके जीवन में विश्वास को दीजिए, मेल मिलाप को दीजिए, प्रेम को दीजिए पिता परमेश्वर। हर एक के जीवन को, हर एक के रिश्ते को आप बनाए रखें पिता यीशु। हम तुझसे प्रार्थना करते हैं, परिवार में आने वाली गड़बड़ियां, लड़ाई झगड़े हर एक के जीवन से आप दूर करें पिता। प्रभु जी आज घर से जो भी लोग निकलते हैं प्रभु आप उन्हें अपने सुरक्षा दायरों में रखें पिता परमेश्वर। प्रभु बच्चों को पिता आप स्टडीज़ में प्रभु ब्लेस करें पिता, उनकी स्टडीज़ को ब्लेस करें। अगर एग्जाम्स चल रहे हैं प्रभु तो एग्जाम्स में प्रभु आप उन्हें बुद्धि समझ ज्ञान से भरें प्रभु, ताकि एग्जाम्स अच्छे से क्वालिफाइड वो कर सके प्रभु। जो अपने जॉब के लिए इन जॉब के लिए जा रहे हैं प्रभु और उनके इंटरव्यूज़ के लिए जा रहे हैं पिता, आप उनके इंटरव्यूज़ को सक्सेसफुल करें प्रभु। धन्यवाद करते हैं प्रभु। जो आज के दिन में बीमार अस्वस्थ महसूस कर रहे हैं यीशु मसीह हम तुझसे दुआ करते हैं प्रभु कि आप उनकी बीमारियों से उन्हें छुटकारा दे प्रभु। आप उन्हें उनके शरीर के हर एक दर्द से छुटकारा दे प्रभु, क्योंकि आपने प्रभु हर एक की बीमारी के लिए, उसके दर्द के लिए कोड़े खाए हैं प्रभु जी। क्योंकि आपने कहा है कि मैंने आप तेरी दुर्बलताओं को ले लिया और तेरी बीमारियों को उठा लिया है। यीशु मसीह जो कोई भी आज के दिन में बीमार है या फिर किसी भी प्रकार की बीमारी में है, यीशु मसीह उस बीमारी से आप छुटकारा दीजिए। धन्यवाद करते हैं प्रभु पिता। जिनके कोर्ट में केसेस चल रहे हैं पिता, आप उन केसेस को सॉल्व करने में मदद कीजिए। यदि व्यर्थ कोई किसी का फ़ायदा उठाता है यीशु, तो आप उनके संग में उनकी सहायता और मदद कीजिए। और पिता, हम तुझसे प्रार्थना करते हैं, अपने वचन के अनुसार आप हर एक के सम्मान को बढ़ाइए प्रभु, और हर एक के जीवन में शांति को प्रदान करें। धन्यवाद कि आपने हमारी प्रार्थनाओं को सुना और उसका उत्तर हाँ और आमीन में दिया। यीशु मसीह के सामर्थी नाम से मांगते हैं, आमीन, आमीन और आमीन।